सो वेलकम गाइस, कैसे हो आप लोग। आज आपके सामने है eeco. तो eeco पे आज हम लोग Bass tube install करने वाले हैं और इस वीडियो में मैं आपको फुल installation करके दिखाऊंगा Bass tube का। अगर आप एक म्यूजिक लवर हो ना तो ये वीडियो बस आपके लिए है। और अगर बिना स्किप किए हुए ये वीडियो आपने एंड तक देख लिया ना, ऑनलाइन से Bass tube ऑर्डर करके ये आप खुद घर पे इंस्टॉल कर लोगे। इसके लिए आपको कोई टेक्नीशियन के पास जाने का जरूरत नहीं पड़ेगा। और इस Bass tube में आपको दो साइज मिलेगा, एक है आपका एट इंच वाला और दूसरा है टेन इंच वाला। आपका eeco का जो डिक्की है वो छोटा है तो इसका कारण इस पे एट इंच का ही Bass tube लगेगा और इसका एम्पली जो है वो आपका इनबिल्ट रहेगा। और इसका साथ आपको चाहिए subwoofer वायरिंग किट, इसे बॉस किट भी कहा जाता है। तो installation से पहले मैं आपको एक बार वायरिंग दिखा दूं, तब आपको पहचानने में आसानी होगा। तो सबसे पहले आपको कुछ क्लिप्स मिलेगा, उसके बाद मिलेगा एक आपको फ्यूज बॉक्स, उसके बाद आपको मिलेगा एक ग्राउंड का लाइन, उसके बाद आपको मिलेगा एक आरसी केबल, उसके बाद मिलेगा एक बैटरी का लाइन, उसके बाद मिलेगा आपको कुछ एक्स्ट्रा वायर्स, ठीक है। उसके बाद मिलेगा आपको एक आरईएम का लाइन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपका जो म्यूजिक सिस्टम है ना उसको आपको खोल के बाहर निकालना है कुछ इस तरह से। कोई कंपनी, कोई सा भी कंपनी का क्यों ना हो, कोई प्रॉब्लम है नहीं, ठीक है। उसके बाद दो वायर यहाँ पे आपको पास करना पड़ेगा, एक है वो आरईएम का केबल, दूसरा है आरसी केबल। तो चलिए इसको पास करते करते हैं, नीचे से लेके उसको ऊपर तक लेके आएंगे कुछ इस तरह से। अभी जो आरसी केबल का जो वायर है ना उसको यहाँ पे प्लग करना है कुछ इस तरह से। देखिए हर टेप में ऐसा प्लग आपको मिलेगा ही मिलेगा। तो चलिए यहाँ पे हम लोग प्लग कर लेते हैं। उसके बाद क्या बच गया, सिर्फ आरईएम का जो केबल था वही बच गया। जब ब्लू कलर का वायर, छोटा सा जो ये वाला वायर है उसको लेके आना है। तो इसको क्या करेंगे हम लोग, प्लेयर का जो सॉकेट है ना, रेड कलर का एक वायर रहता है सॉकेट में, येलो वायर का साइड में, तो इसको यहाँ पे हम लोग को लगा देना है। उसके बाद इसमें ब्लैक टिप कर देना है और उसके बाद जो सॉकेट है उसको अपनी जगह पे हम लोग बैठा देंगे। और उसके बाद जो प्लेयर है उसको अपना जगह पे फिटिंग कर देंगे, मतलब आगे का सारा काम हम लोग का कंप्लीट हो चुका है। तो उसके बाद जो वायरिंग है उसको हम लोग पास करेंगे कुछ इस तरह से। एक बार आप देख लीजिए, जो प्लास्टिक का जो पैड है उसका नीचे नीचे से हम लोग ने वायरिंग पास किया, ऊपर तक लेके आए हैं और साइड से इसको बीचों बीच से हम लोग लेके आए वायरिंग को। तो चलिए वायरिंग को अभी पास कर लेते हैं नीचे से, जो मैट है उसका नीचे से हम लोग वायरिंग को पास कर देंगे बढ़िया से। तो देख सकते हो कुछ इस तरह से वायरिंग हमको पास करना है। पास करने के बाद जो वायरिंग है उसको डिक्की तक ले जाना है कुछ इस तरह से, और डिक्की से जाके उसको हम लोग खींच लेंगे। तो देख सकते हो वायरिंग बहुत बढ़िया से आ चुका है। तो चलिए अभी रेड कलर का जो वायर है इसका कनेक्शन करते हैं। कोड सीट का नीचे बैटरी रहता है, ये वायर बैटरी में आपका कनेक्शन होगा। तो चलिए यहाँ पे देख सकते हो रेड कलर का एक टर्मिनल, जो प्लस टर्मिनल है इसके साथ हम लोग इसको कनेक्ट करेंगे। तो चलिए वायर को हम लोग पास कर लेते हैं। वायर को इस जगह से हम लोग पास करेंगे और बैटरी का पास से इसको निकालेंगे बढ़िया से, कुछ इस तरह से देख लीजिए। और उसके बाद इस वायर को एक फुट छोड़ के इसको हम लोग कटिंग कर लेंगे। जो हम लोग का जो फ्यूज है ना उसको बैठाना है, तो इसके लिए हम लोग ने एक फुट वायर कटिंग कर लिया है। फ्यूज कैसे बैठाया जाता है एक बार आप ध्यान से देख लीजिए।
और एक बात, पूरा यूट्यूब आप सर्च कर लीजिए, ऐसा इंस्टॉलेशन आपको इतना डिटेल्स में कोई नहीं बताएगा। और हम ये ट्राई करते हैं हम लोग कुछ भी इंस्टॉल क्यों ना करें, वो आपको पूरा डिटेल्स में दिखाए। सो प्लीज इस वीडियो को आप अपना प्यार दिखाना, इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो एक बार आप ये समझ लीजिए ये जो फ्यूज है ये काम कैसे करता है।
अगर बेस ट्यूब में कभी भी कोई शॉर्ट सर्किट हुआ ना, ये फ्यूज़ जो है वो जल जाएगा। उससे क्या होगा, आपका बेस ट्यूब खराब नहीं होगा और जो वायरिंग है वो भी नहीं जलेगा। तो अभी हम लोग का हो चुका है, अभी हम लोग इसमें क्या करेंगे, क्लिपिंग करेंगे। तो चलिए इसको हम लोग अभी क्लिपिंग कर लेते हैं।
और क्लिपिंग करने का टाइम जो प्लस है उसका आपको जरूरत पड़ेगा।
उसके बाद
इस वायर को बैटरी पे हम लोग कनेक्शन करेंगे। इसके लिए आपको 10 नंबर के एक नट चाहिए होगा कुछ इस तरह का। उसके बाद 10 नंबर का साइज लेके इसको आप लोग टाइट कर दीजिएगा कुछ इस टाइप से। उसके बाद जो टाई बेल्ट है, टाई बेल्ट से इसको यहाँ पे आप लोग लगा दीजिएगा जिससे कि ये वायर ना हिले। तो बैटरी का काम हम लोग का हो चुका है और जो फ्यूज़ है उसको मैंने साइड पर रख दिया है। तो इसका काम खत्म। तो सीट को अभी डाउन करते हैं और वायर को हम लोग पास कर लेते हैं मैट का नीचे से, कुछ उस तरह से हम लोग इसको पास करेंगे। उसके बाद जो वायर है इसको नीचे से लेके जाएंगे और इस तरह से हम लोग निकाल लेंगे। तो अभी हम लोग का सारा वायर हम लोग ने खींच लिया। यहाँ पे देख सकते हो आरसी केबल का लाइन है, आरएम का लाइन है और आपका मेन बैटरी का लाइन है। बस अभी बाकी रह गया क्या, ग्राउंड का लाइन। तो यहाँ पे एक नट है, इसको पहले हम लोग खोल लेंगे। और ये जो नट है आपका, ये 12 नंबर का नट है, ठीक है। तो अभी चलिए वायर को हम लोग कटिंग थोड़ा सा कर लेते हैं। उसके बाद जो वायर है इसको हम लोग सीधा नट पे इसको फंसा देंगे कुछ इस तरह से। और उसके बाद जो आप नट है उसको हम लोग टाइट कर देंगे। तो अभी आप ये मान लीजिए हम लोग का सारा काम कंप्लीट हो चुका है। हम लोग ग्राउंड का लाइन हो गया, आरएम का लाइन हो गया और ये आपका आरसी केबल है और इसके बाद आपका मेन लाइन भी हम लोग कंप्लीट हो चुका है। तो चलिए इसका भी क्लिपिंग करते हैं। आपको समझ में आ चुका होगा कि ये क्लिप जाके कहाँ पे लगता है। तो चलिए अभी हम लोग को क्लिपिंग करना है। और ये जो आरईएम का वायर है ना, इसमें क्या होता है, चाबी का लाइन आता है। जब आप चाबी को ऑन करोगे ना, इस पे लाइन आएगा तब जाकर बेस ट्यूब ऑन होगा। और ये आपका डायरेक्ट ग्राउंड का लाइन, तो इसको भी हम लोग क्लिपिंग कर देंगे। उसके बाद आएगा क्या आपका रेड कलर का वायर, जो कि सबसे मेन है। इस पर करंट एनी टाइम रहता है। ये कभी आप बॉडी पे टच मत कराइएगा, ठीक है। एक बार मैं आपको इस स्पार्क करा के दिखाता हूँ। तो देख सकते हो यहाँ पे अभी डायरेक्ट लाइन है, ठीक है। तो अभी आप थोड़ा सा इस पर ध्यान दीजिए, ठीक है। देखिए यहाँ पे आप जो ब्लैक वायर है इसको हम लोग ग्राउंड पे लगाएंगे। यहाँ पे पूरा मेंशन किया हुआ है, ठीक है। अब ग्राउंड पे हम लोग ने लगा दिया। अभी रेड वायर को बीचों बीच लाएंगे, जहाँ पे बैटरी का ऑप्शन रहेगा, बारह वोल्ट लिखा रहेगा, उस पर हम लोग यहाँ पे कनेक्ट करेंगे इसको, ठीक है। तो इसको हम लोग ने यहाँ पे कनेक्ट कर लिया। अभी बाकी क्या रहेगा, आरईएम का वायर। तो ब्लू कलर के जो वायर है उसको आरईएम का जगह पे हम लोग साइड में लगा देंगे। और ये जो वायरिंग है ना, कभी इसको गलत मत लगाना, पूरा एक्यूरेट ये लगना पड़ेगा, नहीं तो आपका बेस ट्यूब खराब भी हो सकता है। तो अभी क्या बच गया, सिर्फ आरसी केबल बच गया। तो आरसी केबल आपको कहाँ लगाना है, यहाँ पे देखिएगा इनपुट का ऑप्शन दिया गया है, तो इस पे हम लोग इसको बैठा देंगे बढ़िया। तो अभी हम लोग का सारा काम कंप्लीट हो चुका है। तो अभी चले इग्निशन को ऑन करते हैं। तो थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, जब आप इग्निशन ऑन करोगे ना तो इस पर लाइट जल जाएगा। तो चलिए हम लोग देखते देखते लाइट जलाए कि नहीं जलाए। तो देख सकते हो लाइट हम लोग का जल गया है, मतलब हम लोग का काम पूरा कंप्लीट हो चुका है। तो एक बार मैं आपको लाइट ऑफ करके भी दिखा दूँ, तो देख सकते हो लाइन कंप्लीटली हम लोग का आ चुका है। तो पीछे का सारा काम हम लोग का कंप्लीट हो चुका है। तो चलिए अभी हम लोग गाना बजाते हैं फोन पे। जो हम लोग का बेस ट्यूब है वो सक्सेसफुली वर्क हो रहा है, ठीक है। तो एक बार मैं आपको पीछे से दिखाता हूँ। तो अभी मैं आपसे अलविदा लेता हूँ, आप म्यूजिक सुनिए, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाना। तो म्यूजिक का मजा लीजिए।